Volume spread analysis के ऊपर आज एक डीप डिस्कशन, एक डीप डाइव हम लोग आज के दिन करेंगे। जितना हो सकेगा अच्छे से हम समझाने की कोशिश करेंगे और इसको कंसंट्रेशन के साथ समझने की कोशिश कीजिएगा, because बहुत हेल्प आपकी कर देगा trading के दौरान अपने चार्ट्स को रीड करने में। मे बी एवरेज वीडियोस की लेंथ से इस वीडियो की लेंथ थोड़ी सी ज़्यादा हो। वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगता है तो इसको सिर्फ अपने तक ही सीमित ना रख करके अपने फ्रेंड सर्कल में आप शेयर कीजिएगा, और अगर वीडियो अच्छा लगता है तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा, और अगर चैनल पर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks and start करते हैं आज का वीडियो। इस मेथड को सबसे पहले इंट्रोड्यूस किया था रिचर्ड वाइकॉफ ने। नॉर्मली हम लोग इन्हें वाइकॉफ के नाम से जानते हैं, आर वाइकॉफ। इनके तीन बेसिक प्रिंसिपल्स थे, the law of supply and demand, law of cause and effect and law of effort and result. ये होता है अपना सबसे first rule, law of supply and demand. In a simple term, while all other factors remain constant, the law of demand holds that when the price rise, demand falls. At the same time, the law of supply states that when the price increase, supply increase. Simple language में आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि जब डिमांड इंक्रीज होती है और सप्लाई कम होती है तो प्राइस आपका इंक्रीज होगा। जब सप्लाई ज़्यादा होने लगती है और डिमांड कम हो जाती है तो प्राइस आपका स्लो होने लगेगा, कम होने लगता है। सप्लाई एंड डिमांड का सिंपल सा रूल और सिंपल सा फंडा ये होता है। अब आप इसको चाहे जितना भी <laughs> शब्दों में आगे पीछे ऊपर नीचे कर लो, लेकिन आखिरी में आकर के पहुंचोगे आप यहीं पर कि डिमांड बढ़ेगी, सप्लाई कम होगी, प्राइस इंक्रीज होगा। सप्लाई ज़्यादा होगी, डिमांड कम हो जाएगी तो प्राइस नीचे गिरने लगेगा। पूरी मार्केट इसी के ऊपर काम करती है। ये सुनने में बहुत अच्छा लगता है, आसान लगेगा, ईजी लगेगा, बट अगर आप लेस एक्सपीरियंस हो, आप अभी नए हो, तो हो सकता है ये चीज़ समझने में आपको थोड़ा सा टाइम लग जाए। अब जब हम ये बोलते हैं कि प्राइस का जो डिमांड है वो ज़्यादा होगी, डिमांड ज़्यादा होने का मतलब क्या होता है कि प्राइस अपने सपोर्ट पर है तो वॉल्यूम्स इंक्रीज होती हैं। प्राइस जैसे जैसे अपने सपोर्ट पर होगा इसके अंदर वॉल्यूम्स इंक्रीज होती चली जाती हैं। इस तरह से वॉल्यूम्स की इंक्रीज होगी और प्राइस एक तरह से सपोर्ट पर रहेगा, बिल्कुल एक सपोर्ट पर रहता है इस तरह से, और वॉल्यूम्स इसकी इंक्रीज होंगी। और प्राइस जैसे रेजिस्टेंस पर जाते हैं इसकी वॉल्यूम्स कम हो जाती हैं। इसका मतलब होता है कि उसके अंदर जो डिमांड है वो ज़्यादा हो रही है, सप्लाई उतनी नहीं हो पा रही है। सेकेंड हमारा law of cause and effect. कोई भी मूवमेंट आप देख रहे हो या चार्ट्स के ऊपर कोई भी इफेक्ट्स गिर रहे हैं, कोई भी एक मूवमेंट भी हो रहा है तो उसके पीछे का रीज़न क्या है। प्राइस आपका किसी रेजिस्टेंस पॉइंट से नीचे की दिशा में गिर रहा है या फिर एक सपोर्ट से ऊपर की तरफ जा रहा है, तो क्या एक्यूमुलेशन है या डिस्ट्रीब्यूशन है, मार्क अप है या मार्क डाउन है, इसके अपने कुछ रीजंस होते हैं। कोई कुछ भी आप देख रहे हो चार्ट्स में, अगर प्राइस आपका नीचे की तरफ गिर रहा है तो ये एक इफेक्ट है और उसके पीछे का रीज़न क्या है, कारण क्या है, इसको समझने के लिए फिर हम लोग कॉज एंड इफेक्ट का यूज़ करते हैं। क्योंकि कुछ भी अगर स्टॉक के पीछे हो रहा है तो उसके पीछे का कुछ ना कुछ तो रीज़न है। अगर वो रीज़न हमें मालूम हो, अगर वो रीज़न हमें मालूम हो कि प्राइस में इस जगह पर एक्यूमुलेशन हुआ था, सॉरी डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है, या यहाँ पर डिस एक्यूमुलेशन हुआ है, तो इसके पीछे का रीज़न ये हुआ, इसकी वजह से मार्क अप या फिर मार्क डाउन का मूव आया। क्या नेक्स्ट टाइम हम इस चीज़ को देख करके अपने ट्रेड्स को और भी ज़्यादा परफेक्ट या प्योर बना सकते हैं? वाइकॉफ का थर्ड लॉ है इफेक्ट एंड रिजल्ट्स का। इफेक्ट एंड रिजल्ट को अगर समझना है आपको तो सिंपल वे में ऐसे समझिए कि आपकी एक वॉल्यूम है जो एक नॉर्मल सी वॉल्यूम है।
इस पर प्राइस का जो मूवमेंट हुआ वो जस्ट फॉर एग्जांपल 0.5% का हुआ, वॉल्यूम्स हमारी 1 मिलियन के आसपास आ गई। ये जितनी भी 1 मिलियन वॉल्यूम्स में 0.5% का मूव एक स्टॉक के अंदर हुआ। एक दिन पहले 1 मिलियन वॉल्यूम है, सेकंड डे 5 लाख वॉल्यूम ही आई है, बट नेक्स्ट डे जो वॉल्यूम बन रही है वो जस्ट हाफ वॉल्यूम है, मतलब 5 लाख के आसपास की वॉल्यूम है। प्राइस का जो मूवमेंट है ये प्रीवियस डे की प्राइस के मूवमेंट से ज़्यादा है, एक बड़ा प्राइस का मूवमेंट है। ऐसा आपको कई बार चार्ट्स में दिखता होगा कि वॉल्यूम्स तो कम आ रही हैं बट प्राइस का मूवमेंट ज़्यादा हो रहा है। अगर हम कंपेयर करेंगे प्रीवियस वॉल्यूम से एंड प्रीवियस प्राइस से, तो यहाँ पर 1 मिलियन के आसपास वॉल्यूम है एंड प्राइस का मूवमेंट 0.5%। इसके बाद में हाफ जस्ट वॉल्यूम हो गई बट प्राइस का मूवमेंट बढ़ गया। क्या यहाँ पर हमें ये समझ में आ रहा है कि इफेक्ट के जरिए यहाँ पर हमें जो रिजल्ट शो हो रहा है वो तो ठीक है, बट इसके अगले दिन इफेक्ट तो उतना है ही नहीं, बट रिजल्ट की इतना बड़ा कहाँ से आ रहा है? कहीं ना कहीं सोचने वाली बात हो गई। क्या हम इसको डाइवर्जन बोल सकते हैं? प्राइस का मूव डाउन साइड की तरफ गिर सकता है अगर ये ऊपर अप डाउन से अप साइड की तरफ जा रहा है या अप से डाउन साइड की तरफ आ रहा है, वॉल्यूम्स कम है, प्राइस का मूव ज़्यादा है, तो क्या यहाँ से प्राइस टर्न हो सकता है ऊपर की दिशा में? इफेक्ट एंड रिजल्ट को इस तरह से हम लोग यूज़ करते हैं टेक्निकल वर्ल्ड में प्राइजेस की मूवमेंट को समझने के लिए। ब्रेकआउट हो सकता है या नहीं हो सकता है, इसको देखने के लिए, इसको पकड़ने के लिए। तो ये बेसिक से तीन कॉन्सेप्ट्स हो गए हमारे रिचर्ड वाइकॉफ के। मार्केट को चार पार्ट्स में डिवाइड किया गया, एक accumulation, second markup, third distribution, fourth markdown. Accumulation and distribution क्या होता है आप सभी लोग इस चीज़ को जानते होंगे, शायद ही कोई होगा जो कि एक्यूमुलेशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन को नहीं जानता होगा। सिंपल वे में प्राइस आपका एक साइडवे जोन में रहता है, यानी कि सपोर्ट। ये पूरा का पूरा जो आपका एक साइडवे जोन है ये सपोर्ट एरिया होता है। इसके बाद में mark up, again distribution start होता है और फिर ये मार्क डाउन होता है। ये वाला भी जो पॉइंट होता है ये पूरी तरह से आपका साइडवे जोन होता है। इस तरह से मार्केट के यही चार फेज होते हैं, इसके अलावा कोई पांचवा फेज नहीं होता। या तो वो ट्रेंड करेगी या साइडवे रहेगी, या तो ट्रेंड करेगी या साइडवे रहेगी। तो ट्रेंड करते वक्त ये मार्क अप या फिर मार्क डाउन में आता है। और इसके अलावा जो दो पार्ट्स बनते हैं हमारे accumulation. And what is accumulation? Accumulation is nothing but a sideway and range bound market activity that happens after an extended down trend. Price नीचे की तरफ गिर रहा है एंड यहाँ पर प्राइस के अंदर एक साइडवे मार्केट ने मूवमेंट करना स्टार्ट कर दिया। This is the phase where smart money trades and big institutional players try to accumulate or acquire positions without moving the price too much to the upside. इसके बाद में distribution. Distribution is the exact opposite of accumulation. It's a sideway range. अच्छा, साइडवे रेंज ये भी होता है और साइडवे आपका ये भी है ना। Market activity that happens after an Market activity that happens after an extended up trend, मतलब प्राइस अप ट्रेंड में जाने के बाद में एक साइडवे जोन में आती है, इसको हम लोग बोलते हैं डिस्ट्रीब्यूशन। एक्यूमुलेशन में प्राइस हमेशा नीचे की तरफ होगा और डिस्ट्रीब्यूशन में प्राइस हमेशा ऊपर की तरफ होगा। डिस्ट्रीब्यूशन के बाद जो मूवमेंट आता है इसको हम मार्क डाउन कहते हैं और एक्यूमुलेशन के बाद जो मूवमेंट आता है इसको हम mark up. This is the phase where smart money trades and big institutional players try to distribute और sell sale of their positions without moving their price too much to downtrend. Distribution है ना अपसाइड में। This is the phase where smart money moves, trades, uh, traders and big institutional players try to distribute or sell. यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट करने की कोशिश करते हैं, अदरवाइज सेल करने की कोशिश करते हैं। ओके, अब आगे बढ़ते हैं। अब इसके कुछ एग्जाम्पल हम आपको दिखा। ये होगा हमारा एक्यूमुलेशन का फेज। एक्यूमुलेशन के बाद में प्राइस का मूव धीरे धीरे आप देखोगे कि डाउन ट्रेंड में जाता है, है ना। Price related after the accumulation phase. इसके बाद में ये डाउन ट्रेंड था। अब डाउन ट्रेंड से पहले जो प्राइस हमारा अप साइड की तरफ रुका होगा वो होता है हमारा डिस्ट्रीब्यूशन। यहाँ पर जाकर के मार्केट में डिस्ट्रीब्यूशन स्टार्ट हुआ और डिस्ट्रीब्यूशन के बाद में प्राइस फिर हमारा नीचे की तरफ आ गया। एंड जैसे ही प्राइस ने डाउन ट्रेंड में जाकर के एक साइडवे मूव दिखाया तो इसको बोलते हैं एक्यूमुलेशन। एंड एक्यूमुलेशन जब खत्म होता है तो इसके बाद में फिर अप ट्रेंड। ज़रूरी नहीं है कि प्राइस में जब एक बार डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है एंड डिस्ट्रीब्यूट हो जाने के बाद में मार्केट ने मार्कडाउन दिखाया और फिर यहाँ से हमेशा आपको एक्यूमुलेशन ही स्टार्ट होगा या एक्यूमुलेशन होगा, नहीं, यहाँ पर भी डिस्ट्रीब्यूशन हो सकता है। डिस्ट्रीब्यूशन के बाद में फिर अगर मार्केट नीचे की तरफ आ रही तो हो सकता है यहाँ पर भी डिस्ट्रीब्यूशन हो। प्राइस जब अप साइड की तरफ जा रहा है तो मे भी चांस है कि यहाँ पर एक्यूमुलेशन स्टार्ट हो जाए। ज़रूरी नहीं है एक्यूमुलेशन के बाद में डिस्ट्रीब्यूशन हो या डिस्ट्रीब्यूशन के बाद में एक्यूमुलेशन हो। कॉन्टिन्यूसली ये दोनों पैटर्न्स चला करते हैं साथ साथ में। जब देखना है ना तो ये धीरे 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 प्रैक्टिस आपको समझ में आने लगता है। इसका जस्ट अपोजिट देखिए, यहाँ पर देखिए ये पूरी तरह से अपना अप ट्रेंड है, up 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 up, ये हुआ एक तरह से डिस्ट्रीब्यूशन, डिस्ट्रीब्यूट करना स्टार्ट किया गया और फिर यहाँ से डाउन साइड में भी हो सकता है जब प्राइस हमारा डाउन ट्रेंड में हो तो यहाँ से फिर से एक बार आपको डिस्ट्रीब्यूशन देखने को मिल जाए और मार्केट फिर वहाँ से नीचे की तरफ गिर जाए। तो ये सर्कल है, साइकिल ये चला करती है हमेशा। देखिए कुछ चीज़ें हैं जो आप लोगों को हम एक्सप्लेन करेंगे, जैसे V S A, V volume, ठीक है, volume spread analysis. अच्छा ये होता क्या है volume spread analysis? एक्चुअली एक स्मार्ट मनी जो कॉन्सेप्ट होता है ना, स्मार्ट मनी कॉन्सेप्ट, उसके अंदर ये वी एस ए आता है। स्मार्ट मनी कॉन्सेप्ट्स में एक शब्द इसके अंदर यूज किया जाता है वैलिडेशन, सेकंड आता है डाइवर्सन। वैलिडेशन और डाइवर्जन, वैलिडेशंस एंड डाइवर्जन्स के थ्रू हम ये पता लगाने की कोशिश करते हैं कि प्राइजेस के जो मूवमेंट्स हैं वो किस तरह। एक्चुअली प्राइस का मूवमेंट कभी फेक, हमारा ऐसा बिलीव है कि कभी वो फेक नहीं होता है, वो हमेशा कुछ ना कुछ इंडिकेट करने की कोशिश करता है। स्टॉक टू स्टॉक ये चीज़ें डिपेंड करती है और हम एक आइडियल stocks के एग्जाम्पल के थ्रू ही आगे की तरफ बढ़ेंगे। ऐसे भी स्टॉक होते हैं कि जो मूव ही नहीं करते, जिसके अंदर वॉल्यूम नहीं आती, तो ऐसे स्टॉक के ऊपर जब आप टेक्निकल्स लगाने जाओगे तो काम नहीं करेंगे।
वो स्टॉक जिसके अंदर सौदा चलता हो, भारी मात्रा में सौदा चलता हो। निफ्टी फिफ्टी के आप सारे stocks ले लो, आप रिलायंस को ले लो, आप हिंदुस्तान यूनिलीवर ले लो, टाटा स्टील ले लो, टाटा कंज्यूमर ले लो, टाटा मोटर्स ले लो, आप फार्मा सेक्टर्स के stocks ले लो, डिविस लेवल, मतलब जितने भी एशियन पेंट वगैरह हो गए, बर्जर पेंट हो गए, अच्छे स्टॉक है ना, जस्ट डायल है, इंडिगो है, इन stocks के एग्जाम्पल्स के थ्रू। अब वैलिडेशंस में क्या होता है, देखिए वैलिडेशन का मतलब होता है कि जितनी वॉल्यूम, जितनी वॉल्यूम उतना बड़ा प्राइस का मूवमेंट, ये होता, ये होता है आपका वैलिडेशन। डाइवर्जन में क्या होता है, वॉल्यूम तो कम आएंगे लेकिन मूव बड़ा होगा, ये डाइवर्जन होता है। डाइवर्जन के थ्रू क्या हम लोग करते हैं, ये पता लगाने की कोशिश करते हैं कि क्या यहाँ पर स्मार्ट मनी एक रिटेलर को या फिर अपने से छोटी क्वांटिटी में कर रहे ट्रेड्स को ट्रैप कर रही है या नहीं कर रही है, कोशिश करते हैं पता लगाने की। वैलिडेशन में दोनों चीजें सेम होती हैं और जहां पर थोड़ा सा ऊपर नीचे होता है। आपके तीन लॉज आते हैं, मतलब टोटली हम लोग देख लें तो वाइकॉफ के तीन लॉज हैं, बेसिक थ्री उनके लॉज होते हैं, प्रिंसिपल्स आप बोल सकते हो। तो वाइकॉफ्स के थ्री बेसिक, अच्छा इन प्रिंसिपल्स में है क्या, इन्होंने इन तीन प्रिंसिपल्स में क्या बताया है वाइकॉफ ने। फर्स्ट जो सबसे पहला होता है हमारा, उस दिन भी लास्ट टाइम भी हमने आपको बताया था, law of supply and demand. Second law of cause and effect. Third आपका law of effect and result, law of cause and effect, effects and result. ये तीन बेसिक लॉज होते हैं। और ये जो डाइवर्जन है ना, डाइवर्जन और वैलिडेशन, ये आते हैं वाइकॉफ के थर्ड लॉ के अंदर, इफेक्ट एंड रिजल्ट में। देखिए इफेक्ट मतलब वॉल्यूम्स नेचुरल हैं और उसके अकॉर्डिंग हमें यहाँ पर रिजल्ट देखने को मिल रहा है, बट यहाँ पर वॉल्यूम्स अननेचुरल हैं, कम वॉल्यूम्स के अंदर इतना बड़ा रिजल्ट देखने को कैसे मिल रहा है, क्या रीजन है, इतना ज्यादा मूवमेंट हमें कैसे देखने को मिलता है, क्या क्या हो सकता है, क्या यहाँ पर डाइवर्जन है? अगर ये बियरिश कैंडल है और बियरिश कैंडल में कम वॉल्यूम और बड़ा मूव आ गया तो क्या मतलब हो सकता है कि यहाँ पर कहीं ना कहीं सेलर्स ट्रैप किए जा रहे हैं ना, वॉल्यूम कम है बट प्राइस का मूव ज्यादा है, तो यहाँ पर बड़ा मूव या फिर कैंडल्स आपकी देख करके, रेड कैंडल्स देख करके यहाँ पर कोई भी शॉर्ट करेगा ना, लेकिन स्मार्ट मनी क्या कोशिश करता है कि यहाँ से उसके अंदर बाइंग स्टार्ट होती है, क्योंकि वो देख रहा है वॉल्यूम कम है, प्राइस तो ज्यादा है, कोशिश करता है ट्रैप करने की, सब कुछ आंखों के सामने होता है हमारी, और फिर यहीं से प्राइस आपका मूव कर जाएगा अपसाइड की तरफ। ये होता है डाइवर्सन।
और इस तरह से जब प्राइस आपका अपसाइड की तरफ बढ़ता है, वॉल्यूम्स भी आ रहे हैं, प्राइस भी आपका अपसाइड की तरफ जा रहा है ना, तो प्राइस थोड़ा सा सस्टेन होने की कोशिश करता है। ये आता है हमारा law of effect and result के अंदर। इसके बाद में जो आगे की चीजें हैं, जैसे कि कुछ बेसिक इन लोगों इनके कॉन्सेप्ट्स होते हैं। बेसिक कॉन्सेप्ट का मतलब कि तीन या फिर चार। एक हम आपको चीज बताएंगे चार कैंडल्स की, वो एक ट्रिक है, छोटी सी ट्रिक बोलेंगे इसको हम डे टाइम फ्रेम पर उसके थ्रू लेवल मार्क कर, और वो वीएसए के फॉर्मेट में आ गया, और वो तीन नहीं है चार है। वो देखिए फॉलोइंग रोज हमने पहले ही आपको बता रखा है, वीएसए है। इसके अलावा जो हम आज एक पैटर्न बताएंगे वो टोटल आपके पास दो से तीन पैटर्न होंगे। इसके अलावा कुछ छोटी छोटी चीजें वो समझ लीजिए, जैसे कैंडल्स में हम लोग क्या देखते हैं, दो तरह की कैंडल्स होती हैं, तो आपकी डोजी और ड्रैगन फ्लाई ये सब कुछ नहीं, दो तरह की candle, only two type of candles. First wide spread, second wide spread और नैरो स्प्रेड। ये दो ही तरह की कैंडल्स होती है, इसके अलावा और कोई तीसरी कैंडल नहीं। वाइड स्प्रेड कैंडल जो कि स्ट्रॉन्ग कैंडल होती है, एक अच्छी खासी बॉडी बनी है, वाइड स्प्रेड है। नैरो स्प्रेड में क्या होता है ना, छोटी कैंडल होती है, मतलब वो देख करके आपको लगे इसमें जान नहीं है, छोटी सी कैंडल बन गई, नैरो स्प्रेड होती है। वाइड स्प्रेड में वॉल्यूम्स का जब यूज कर दोगे तो यहाँ पर वॉल्यूम भी आपको काफी ज्यादा देखने को मिल जाएंगी। और यहाँ पर क्या होगा ना, या तो वॉल्यूम ज्यादा होगी नैरो स्प्रेड बन जाएगी, कम वॉल्यूम है नैरो स्प्रेड बन जाएगी, गड़बड़ होता है। ये सब डाइवर्जन के निशानियां होती हैं। दो तरह की कैंडल्स। अच्छा ये क्या है, वाइड स्प्रेड और नैरो स्प्रेड वगैरह, ये सब क्या चीज़ें हैं? देखिए अब हम आपसे जब बोलेंगे ना कि ये अब इस कैंडल को हमें अगर डिनोट करना है, इसे हमें डिनोट करना है, है ना, ये हमें डिनोट करना है, तो हम कैसे बोलेंगे कि, कि वो जिसमें दो छोटी छोटी विक होती हैं और बड़ी सी बॉडी होती है, वो वाली कैंडल में मार्क करके दो, या वो कि इसमें बॉडी बड़ी छोटी होती है और विक बहुत ज़्यादा होती है, वो वाली कैंडल में ढूंढ करके दो। या अगर आपको किसी को पढ़ाना है तो आप कैसे पता होगा, समझाओ कैसे समझोगे आप? तो प्रोफेशनली जब हम लोग काम करें तो इस कैंडल को हमने एक नाम दे दिया ना, ये नैरो स्प्रेड हो गई और ये वाइड स्प्रेड हो गई, सुनने में भी अच्छा लगता है और ठीक है, नाम के थ्रू जब आप नाम ले रहे हो ना वाइड स्प्रेड, तो वो एक पिक्चर बन जाएगी सामने, अच्छा ये वाइड स्प्रेड है। बाकी इससे ये नहीं कि इस कैंडल को वाइड स्प्रेड कैंडल कहते हैं, इसमें बॉडी इतनी होती है, <laughs> इसकी विक ऐसी होती है, तो उससे कुछ पैसा वो नहीं बनता। आपको कि अच्छा ऐसी होती है, अच्छा इससे तो बड़ा प्रॉफिट होता होगा, ये सब नहीं है। बस क्या कैंडल को समझना है, उसको हम लोगों ने नाम दे दिया वाइड स्प्रेड और नैरो स्प्रेड, समझने में आसानी हो जाती है। हम आपको बोलेंगे वाइड स्प्रेड, आपको खट से आपके दिमाग में क्लिक कर जाएगा, ये वाइड स्प्रेड, ओके, ये नैरो स्प्रेड। इस वजह से नाम देना जरूरी होता है। वो कई लोगों का सवाल होता है कि क्या है ये तीन और ये फॉलिंग रोज और ये फलाना ढिमकाना, नहीं, वो एक पहचान है उसकी अपनी। वाइड स्प्रेड कैंडल में क्या होगा कि जैसी जो चीज़ अभी हमने बताई है कि एक वॉल्यूम और प्राइस ये बिल्कुल सेम रहेंगे, इसको हम लोग बोलते हैं।
वैलिडेशन। डाइवर्जन अपोजिट, जो चल रहा है उसके अपोजिट ही हो सकता है कुछ। डाइवर्जन बिल्कुल सीधे सीधे हो रहा है, सीधे चल रहा है। इसको एक एग्जांपल के थ्रू समझिए। देखिए जैसे कि सिंपली जो इसका अपना टाइम हम लोग रखते हैं ना, वो डे टाइम फ्रेम होता है। जैसे आपकी ये कैंडल्स बन रही हैं, या इनको ना लेते हुए आप एक काम करो ना, जैसे ये नैरो रेंजेस कैंडल्स हैं, हाँ ठीक है, यहाँ पर देखिए आप सही ड्राइंग्स को रिमूव कर देते हैं। यहाँ पर क्या देखने को मिल रहा है, वॉल्यूम भी है और प्राइस भी है। इसके अकॉर्डिंग जब आप कंपेयर करोगे तो ये देखिए नैरो बन रहा है, बट ये वाइड है। यहाँ पर देखो वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट है, ये सही है, मतलब वॉल्यूम भी आ रही है प्राइस नीचे गिर रहा है, वॉल्यूम आ रही है प्राइस नीचे गिर रहा है, मतलब ठीक है। सस्टेन होने की कोशिश कर सकती है मार्केट यहाँ से। यहाँ पर किसी तरह का कोई ट्रैप नहीं है। यहाँ पर देखिए कितने सारे एग्जाम्पल हैं आपके पास वाइड स्प्रेड्स में, वाइड स्प्रेड और validations. Validations in the sense कि देखिए जैसे ये देखिए आप, ये है ना वैलिडेशन कि प्राइस आपका नीचे तो गिर रहा है बट वॉल्यूम्स नहीं है, कम वॉल्यूम है ना, वैलिडेशन है, बिल्कुल सीधा सिंपल चल रहा है, कम वॉल्यूम है और कम बॉडी भी बन रही है, वैलिडेशन। और एग्जांपल ले लीजिए आप, वॉल्यूम प्राइस, वॉल्यूम प्राइस, जितनी वॉल्यूम उतना प्राइस का मूवमेंट। इसमें होता क्या है ना, जो वाइकॉफ का थर्ड हमने आपको बताया है इफेक्ट वाला, कॉज और इफेक्ट, तो इसमें वॉल्यूम सिंपली हम लोग देख लेते हैं ये कि जितनी वॉल्यूम्स हमारी आ रही हैं क्या उसी तरह का प्राइस का मूवमेंट हो रहा है, law and effect, sorry effect जो गिर रहा है हमें उसका रिजल्ट देखने को मिल रहा है, इफेक्ट और रिजल्ट, जो इफेक्ट है वही रिजल्ट है, ये वैलिडेशन के अंदर आ जाएगा। अब इसके बाद में डाइवर्जन क्या होता है, डाइवर्जन में आपको वॉल्यूम्स तो ज्यादा दिखेंगे बट प्राइस उतना अच्छा नहीं दिखेगा। जैसे लास्ट से शुरू करते हैं, यहां पर देखिए ये होता है डाइवर्जन, खुद रीड कीजिए इसको, डाइवर्जन में क्या हो रहा है, ठीक है ना। बट 20 को क्या हुआ है यार, 19 से ज्यादा 20 को वॉल्यूम आई है बट प्राइस का मूवमेंट तो है ही नहीं, दिख रहा है कहीं। और 20 से ज्यादा 23 को आया है, प्राइस ऊपर भाग रहा है, कोई बहुत बड़ा मूवमेंट तो है नहीं। और जबकि उसके अगले दिन हम देख रहे हैं कि 23 से कम वॉल्यूम 24 में आई, बट प्राइस का मूवमेंट देखिए प्रीवियस की कैंडल, प्रीवियस डे की जो कैंडल उससे ज्यादा है। क्या हम लोगों को देख करके ये नहीं लग रहा कि यहाँ पर डाइवर्स, प्राइस के अंदर डाइवर्जन चल रहा है, प्राइस ऊपर वॉल्यूम भी ऊपर, प्राइस अपने लोस को प्रोटेक्ट कर रहा है, हाई को ब्रेक कर रहा है, वॉल्यूम ज्यादा आ रही है प्राइस का मूवमेंट नहीं हो रहा है, वॉल्यूम ज्यादा हो रही है प्राइस रुका हुआ है एक जगह पर, अगले दिन ब्रेकआउट मार दिया ना, ये डाइवर्जेंस होते हैं। अच्छा, इन सब चीजों से हमें ये पता चलता है कि यहाँ पर किस जगह पर स्मार्ट मनी हमें ट्रैप करने की कोशिश कर, ये सारी चीजें मदद कर देती हैं आपको जब हम डे टाइम फ्रेम पर रीडिंग करते हैं तो, कि प्राइस देखिए हमारा अप साइड की तरफ तो जा रहा है और यहाँ पर हाई किसने लगाया है, इस वाली कैंडल ने या इस कैंडल ने हाई लगा दिया, चलिए ठीक है। अब हाई लगा देने के बाद में प्राइस हमारा ऊपर तो गया, बट इसने क्या किया है, ये ये या फिर ये कैंडल, चलो हम इसको मान लेते हैं, वॉल्यूम के साथ प्राइस अप साइड की तरफ जाकर के क्लोज हो गया, वॉल्यूम के साथ में प्राइस ऊपर की दिशा में क्लोज हो गया, है ना। और अगले दिन इस वाली कैंडल को ब्रेक करके प्राइस फिर हमारा नीचे की तरफ गिर गया। अब यहाँ पर क्या कर रहा था, ये लो को ब्रेक कर रहा है, सॉरी लो को प्रोटेक्ट कर रहा है, लो को प्रोटेक्ट कर रहा है, लो को प्रोटेक्ट कर रहा है, यहाँ पर जाकर के एक रेंज बना दी और जैसे ही रेंज को ब्रेक किया इसके अंदर देखिए एक मूव आ गया बड़ा सा। अब प्राइस तो मेरा नीचे गिर गया है, जिसको किसी को भी आप दिखा दो वो ठीक है, प्राइस गिर गया नीचे। क्या गिरने से पहले इसने इस जगह पर कोई सपोर्ट बनाया? यहाँ पर वो अभी प्राइस वहां पर है नहीं। क्या हम लोग अभी ये मान सकते हैं कि बयालीस हजार छह सौ पंद्रह ये इसका एक सपोर्ट एरिया है? प्राइस ने कितनी बार देखिए यहाँ से रिजेक्शन लिया है, वन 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 वन, एक दो तीन चार, है ना, ऊपर की तरफ जाकर के प्राइस फिर हमारा नीचे गिर गया। जब भी, जब भी प्राइस बयालीस छह पंद्रह पर आ जाएगा ना, ये रिजेक्ट, रिजेक्ट हो जाएगा यहाँ से, कोशिश करेगा कि मार्केट यहाँ से आपको डाउन साइड की दिखेगी। जब तक प्राइस बयालीस छह पंद्रह के नीचे है, प्राइस आपको नीचे की तरफ ही दिखेगा। अगर इसको ऊपर जाना है ना तो बयालीस छह पंद्रह को ब्रेक करना पड़ेगा ऊपर की, वरना बयालीस छह पंद्रह के नीचे जब जब शॉर्ट मारेगा, मतलब जब जब यहाँ से सपोर्ट ब्रेक करेगा, बयालीस छह पंद्रह के नीचे मार्केट गिर जाएगी। बयालीस छह पंद्रह के नीचे जब जब ये सपोर्ट ब्रेक करेगा मार्केट नीचे गिर जाएगी। ऊपर जाना है बयालीस छह पंद्रह के ऊपर रिजेक्ट होकर के इसको रेजिस्टेंस को ब्रेक करना होगा, प्राइस ऊपर निकल जाएगा। सुपर रेजिस्टेंस एरिया जो इसका बन रहा है हमारा, वो बनेगा तिरालीस जीरो अठहत्तर। क्यों? ये डाइवर्जन देखो आप, है ना, एक नैरो स्प्रेड कैंडल फॉर्म हो रही है, वॉल्यूम तो इंक्रीज हो रही है बट प्राइस के अंदर कोई बड़ा मूव नहीं है। और उसके बाद में इसको बोलते हैं वैलिडेशन, कि प्राइस नीचे गिर रहा है, वॉल्यूम भी नीचे आ रही है, मतलब क्या है इसका, वन टू थ्री, जितनी वॉल्यूम है उतना प्राइस है, जितनी वॉल्यूम है उतना प्राइस नहीं है, प्राइस नीचे गिर गया सीधे। इसीलिए हम बोल रहे हैं कि प्राइस जिस रेंज से नीचे गिरा है ना, सेलिंग जोन है पूरा ये। बयालीस छह पंद्रह के नीचे जब जब मार्केट आपकी सपोर्ट ब्रेक करेगी आप ट्रेड मार देना, ट्रेड मार देना नहीं मार देना, इसके ऊपर डिस्कशन नहीं करें। एक तरह से वैलिडेशन हम समझा रहे हैं और डाइवर्जन, वैलिडेशन और डाइवर्जन के बीच का फर्क समझ में आया ना। डाइवर्जन अपोजिट हो रहा है, कुछ दिख कुछ रहा है और हो कुछ सकता है, और वैलिडेशन में समझ में आ रहा है ठीक है जो है सही है, ये सही हो रहा है। रीडिंग करो आप। अच्छा ये तो भी ऐसे होगा, है ना, क्या है, yes understood validation and diversion with respect to wide and narrow candles, okay ठीक है। अब देखिए वीएसए का जो यूज होगा, इसका यूज हम लोग हमेशा सपोर्ट या रेजिस्टेंस या फिर आपके क्या बोलते हैं, नाम भूल गए, सपोर्ट रेजिस्टेंस या फिर सप्लाई एंड डिमांड जोन होते ना, उसकी जगह पर करते हैं। वीएसए को कैसे देखिए, एक, एक, एक चीज समझिएगा। अब मान लीजिए हमारा ये एक पॉइंट है, ये हमारा एक एरिया है, ये मेरा डे टाइम फ्रेम का कोई एक पैटर्न के थ्रू हमारे प्री डिफाइंड अपने कुछ एरियाज हैं, ये हमने मार्क कर लिया, हमने पहले मार्क किए हैं। इसके बाद में हो क्या रहा है, यहाँ पर एक्चुअली वॉल्यूम्स गिर रही हैं और प्राइस हमारा ऊपर भाग रहा है। वो नैरो रेंज बनाते हुए प्राइस हमारा ऊपर जा रहा है। N R seven, N R nine, N R three सब स्ट्रेटजी भी तो होते हैं ना, बताएंगे उसके बारे में कभी। फिर प्राइस ऊपर जा रहा है हमारा। अब देखिए यहाँ पर हो क्या रहा है कि प्राइस हमारा रेजिस्टेंस एरिया तक पहुंचते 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 वॉल्यूम अपनी कम कर रहा है और प्राइस हमारा ऊपर जा रहा है। क्या हो सकता है? अब देखिए अभी तक हमने जो यूज किया वीएसए का नेकेड यूज किया है। अब हम देख रहे हैं कि डे टाइम फ्रेम पर हमने जो लेवल अपना मार्क किया हुआ था उसी लेवल के पास में प्राइस पहुंच रहा है और यहाँ पर हमें डाइवर्जन शो हो रहा है। क्या लगता है आपको, अगर एक एरिया तक पहुंचते पहुंचते प्राइस अपनी वॉल्यूम को कम कर रहा है तो चांसेस आर वेरी हाई कि प्राइस ऊपर तो जा रहा है, बट मे भी हो सकता है उसके अंदर स्ट्रेंथ नहीं है, लिक्विडिटी ब्रेक की जा रही है, लिक्विडिटी खत्म की जा रही है, जस्ट प्राइस ऊपर जा रहा है लिक्विडिटी लेने के लिए। यहां से लिक्विडिटी आपकी ड्राई हो जाने के बाद में प्राइस में मे भी चांस है कि प्राइस यहाँ से नीचे गिर जाएगा आपका। एक तरह से कैंडल्स के कलर को हम लोग प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि नेक्स्ट डे की कैंडल कौन सी बन रही है। हम आपको एक चीज बताएं, देखिए एक सिस्टम बताते हैं। सिस्टम ये हमारी अपनी ऑब्जर्वेशन है। जब भी आपको दो कैंडल्स कम वॉल्यूम के साथ दिख जाएं, वन टू, हमेशा ऐसा नहीं होगा, sixty to seventy percent of time next day की जो कैंडल बनेगी वो अपोजिट बनेगी। वन टू, अगर कम है वॉल्यूम, अगर वॉल्यूम कम है तो नेक्स्ट डे की जो कैंडल आपकी बनेगी, ठीक है ना, एग्जांपल दिखाएं आपको हम, ये जैसे डे टाइम फ्रेम में हमें प्राइस नहीं देखना, मतलब नहीं है। यहाँ पर देखो आप लीजिए, इधर ही देखिए, एक दो, नेक्स्ट डे की कैंडल, अभी हमने कैसा क्या बोला, आप कलर प्रिडिक्ट करो उसका, यहाँ पर फेल हो गया, नहीं हुआ, लेकिन हमें मालूम है कि अगर दो कैंडल्स हमारे पास रेड में फॉर्म हुई है तो नेक्स्ट टाइम करना बाई, अगर सेल हो रहा है तो जाने दो उसको, हमें मतलब का नहीं। फिर दो कैंडल हमारे पास ग्रीन है ना, नेक्स्ट टाइम सिर्फ शॉर्ट सेलिंग मारेंगे, अगर शॉर्ट होने का मौका मिलेगा तो करेंगे, अदरवाइज नहीं करेंगे। यहाँ पर क्या हुआ है, ट्वेंटी फिफ्थ जैन को क्या हुआ है, प्राइस नीचे गिर गया, हम नहीं मारेंगे ट्रेड, नहीं मारेंगे ट्रेड हम, हम देखेंगे मौका देखेंगे अच्छा सा ट्रेड मारने का, बाई ही करेंगे, सेलिंग नहीं करेंगे। यहाँ पर क्या हुआ, डाइवर्जन है ना, शॉर्ट मारने का बहाना ढूंढो आप, कहीं से भी आपको लग रहा है ना शॉर्ट मार दो, चांस चांसेस बहुत ज्यादा होंगे कि आपका ट्रेड सही हो जाएगा। और देख लो, यहाँ देखो कम हो रही ना वॉल्यूम्स, प्राइस ऊपर की तरफ आपकी ग्रीन कैंडल बन रही है, नेक्स्ट डे सिर्फ बाई करना है बस, और कुछ मत करना, सिर्फ बाई। सेल हो रहा है होने दो, करना नहीं है हमको, जाओ जहां जाना जाओ, हम बाई करेंगे सिर्फ। फिर देख लो आप यहां पर क्या हुआ है, प्राइस नीचे की तरफ गिरा ना, हमें अगले दिन सिर्फ बाइंग करनी है, नहीं करनी सेलिंग, नहीं करेंगे, गिर रहा है गिर जाने दो। वॉल्यूम स्प्रेड इसीलिए इतना पावरफुल होता है, मतलब बहुत ज्यादा इसका यूज होता है। यहां देखिए क्या है।
बाईस दिसंबर, तेईस दिसंबर, ट्वेंटी सिक्स को क्या हुआ, सेलिंग करनी ही नहीं है, बाई करो आप, आपके लॉस होने के चांसेस तो ऐसे ही कम हो जाएंगे। फिर से सेटअप फाइंड करते हैं, ठीक है, यहाँ क्या हुआ, अगले दिन क्या बना, अपोजिट डायरेक्शन की कैंडल बन गई, बाई, सिर्फ बाई करो, सेलिंग मत करो। हो रही ना, गिर रही है मार्केट, मदर कैंडल का लो ब्रेक हो रहा है, या जितने अपने एंट्री के एंट्री के फॉर्मेशन हमने आपको बताए, जो सपोर्ट के फॉर्मेशन बताए, सपोर्ट ब्रेक हो रहा है ना, जाने दो। रेजिस्टेंस बस ब्रेक नहीं होना चाहिए, अगर हुआ तो मतलब अपने लिए ग्रीन सिग्नल है, हम बाई कर लेंगे, ऐसा फटाक से बाई करेंगे। फिर यहाँ देखिए क्या हुआ है ना, प्राइस नीचे की तरफ गिर रहा है, okay, next day red candle हमें देखनी है बस, सिर्फ सेलिंग, कुछ नहीं। बहुत, बहुत सारी चीजें हैं। ये क्या है, ये तो सिर्फ एक झलक है छोटी सी हमने दिखाई आपको। डेरिवेटिव्स, डेरिवेटिव्स आप लोगों को ऑप्शन, ऑप्शन ट्रेड करना, करो आप ऐसे ट्रेड करो ऑप्शन। हम इसीलिए बोलते हैं ना कि ये सारी चीजें डेरिवेटिव्स काम करना मतलब बहुत आसान हो जाएगा आपके लिए। एक बार Price Action के ऊपर पकड़ तो बनाओ अपनी। लेकिन इतना सब हो जाने के बाद में अभी भी हम एक अपने लेवल का जो हमारा अपना पर्सनल है वो टारगेट बस पूरा हो जाए, हम डेरिवेटिव्स के ऊपर शिफ्ट हो जाएंगे तुरंत। लेकिन तब तक थोड़ा सा होल्ड, मतलब ऐसे हड़बड़ी में नहीं कि अभी ये बता दिया अरे वाह मंडे अच्छा ज़्यादा नहीं करेंगे, मंडे को बस एक ट्रेड मारेंगे एक लॉट के साथ, प्रॉफिट तो प्रॉफिट, लॉस तो लॉस लेके निकल जाएंगे। मन में आया होगा हंड्रेड एंड वन परसेंट अगर क्लास में बीस लोग हैं तो अगर हम गलत नहीं तो शायद दस लोगों ने ऐसा सोचा ही होगा, अगर हम गलत नहीं है तो दस लोगों ने ज़रूर ऐसा सोचा होगा कि चलो यार मंडे को मारते ज़रूर है, केवल एक लॉट से मारेंगे और थोड़ा सा प्रॉफिट लेके चुपके से निकल जाएंगे, मज़ा आ जाएगा। ये सब मत करिए, अभी पूरा ध्यान बस प्रैक्टिस पे डाल दो। जो छोटी छोटी ये, ये कुछ नहीं है, अभी देखना इसको और कितना हम लोग इंप्रूव कर देंगे। ट्रेड मारना आसान हो जाएगा आपके लिए, प्रैक्टिस करो बस, नुकसान नहीं होना चाहिए। अपने, अपना पहला जो प्रियोरिटी है वो नुकसान ना हो बस, प्रॉफिट हम बना लेंगे, बस नुकसान, जो जेब में पैसा है वो जेब से जाना नहीं चाहिए। और ये इतना आसान नहीं जितना आसान, जितनी आसानी से हम बोल दे रहे हैं आपको, बहुत मेहनत लगती है इसको, बहुत मेहनत लगती है। ये सब मार्केट बन जाने के बाद में दो कैंडल ग्रीन बन गई, अगली रेड बनेगी, दो कैंडल ग्रीन, अगली सब बन जाने के बाद हम बता रहे हैं आपको, लाइव मार्केट में आओ तब पसीने छूट जाते हैं फिर। और इसीलिए हम जितनी प्रैक्टिस आपको कराएंगे सारी लाइव मार्केट में होंगी, कुछ भी आपका बैक टेस्ट नहीं होगा, कुछ भी बैक टेस्ट नहीं है, और ना डेट चार्ट्स के ऊपर अभ्यास होगा, सिर्फ लाइव मार्केट। ये हो गया आपका, कहाँ पर थे हम भूल गए ये, हाँ ये हो गया आपका वीएसए का, हम लोग जो यूज़ कर रहे हैं वो इसके थ्रू कर रहे हैं। अच्छा एक और चीज़ जल्दी जल्दी मैं आपको बता दें, आ, और जिसको हम देखते हैं ना, या तो हो गया ट्रेंड लाइन आपकी, या आपके जो प्री डिफाइंड लेवल हो गए, कैंडल पैटर्न्स ना आपके, या कैंडल, कैंडल पैटर्न्स हो गए आपके, और सिंगल, सिंगल कैंडल्स हो गए, सिंगल कैंडल के जो फॉर्मेशंस होते हैं, इसके बाद में आपकी ट्रेंड लाइन हो गई, इसके बाद में आपके लेवल है ना, हाई टाइम फ्रेम के लेवल्स हो गए, इसके बाद में आपका सप्लाई एंड डिमांड जोन आ जाएगा, सप्लाई एंड इतनी सारी चीज़ें हैं। मतलब वीएसए का यूज़ हम लोग इसके साथ में करते हैं, अकेले इसका यूज़ नहीं होगा। अकेले आप देखोगे तो फंसोगे, है ना। अब इसका यूज़ कैसे क्या होगा ये बताएंगे हम आपको, है ना, किस तरह से होगा। अभी जैसे एक चीज़ हमने बताई, इसके अलावा फिर आपका ट्रेंड लाइन आ जाएगा, फिर सपोर्ट वो आ जाएगा, सप्लाई एंड डिमांड आ जाएगा, उसके साथ आप मिला देना वीएसए को, काम करो, मजा आ जाएगा। चलिए I hope कि समझ में आएगा। डाइवर्जन आपको समझ में आया है, वैलिडेशन आपको समझ में आया है, और डाइवर्जन और वैलिडेशन के जितने भी हमने एग्जाम्पल दिए वो आपको समझ में आए हैं, और वीएसए का एक छोटा सा कह सकते हैं कि जो परिचय है वो आपको मिला होगा। नैरो रेंजेस कैंडल जो बनती हैं और वाइड वाइड स्प्रेड जो बनती है और नैरो स्प्रेड बनती है ना, वो समझ में आया। फाइव we just इसका शॉर्ट फॉर्म है। इसमें हम लोग क्या करते हैं ना, सिंपली पांच वॉल्यूम्स की बार का यूज करते हैं। टू अप टू डाउन होती हैं। सिंपली अगर हम लिखते हैं यहाँ पर तो आपकी two up two down, two up two down है। टू अप टू डाउन का मतलब क्या होता है, देखिए सिंपली फर्स्ट जो फॉर्मेशन अपनी हुई ये फॉर्मेशन है। रिवर्सल आपको देखने हैं ना, कई सारी फॉर्मेशन के थ्रू रिवर्सल्स होते हैं। ये जो हम बता रहे हैं ना, इसको भी देखो, टू अप टू डाउन मतलब टू अप, एक तो ये फॉर्मेशन बन गई, इसके बाद में टू डाउन, कलर कोई मैटर नहीं करेगा इसके अंदर, आपका कलर कोई मैटर नहीं करेगा। अच्छा, इसके पीछे का रीजन क्या, कलर के मैटर नहीं करने का, एक जो कैंडल आपकी फॉर्म हो रही है, है ना, जो एक कैंडल बन रही है वो नॉर्मल है, पहली कैंडल आपकी नॉर्मल है, उसके बाद में जो सेकंड कैंडल आपकी निकल के आई ना, प्रीवियस से ज्यादा की वॉल्यूम आ गई है, उसके बाद में फिर वॉल्यूम कम हो रही है धीरे धीरे, फिर वॉल्यूम कम हो गई। इसका मतलब क्या है यार, एक लेवल तक जब हमारा प्राइस पहुंच रहा था तो, तो वॉल्यूम ठीक थी, इंक्रीज हो रही थी, इसके बाद में अचानक से वॉल्यूम गिरने क्यों लग गई, एक में भी गिरी, दो में भी गिरी, और ये तीसरे में क्यों गिर गई। अब यहाँ पर आपको प्राइस के मूवमेंट किस तरह के देख सकते हैं, आइडियल कंडीशन में जानना है कैसे वो प्राइस के मूवमेंट हो, तो ये इस तरह का। और उसके बाद में फिर मार्केट में मे भी चांस है मदर कैंडल आपको दिख जाए, ऐसे करके प्राइस का ये स्विंग बन सकता है। और नहीं तो फिर इन चार कैंडल्स का आप देखोगे तो इस तरह से भी बन सकते हैं, ये ऐसे करके। सिंपली आप इस ये जो स्ट्रक्चर है ना इसको देखना, फर्स्ट वाली volume normal, first volume normal, second volume greater than first volume, third volume आपकी लोअर देन क्या बोल सकते हैं सेकंड वॉल्यूम, और फोर्थ वॉल्यूम लोअर देन, ठीक ना। First volume normal, second volume greater than first volume, second volume greater than first volume, third volume lower than second volume, third वाली सेकंड से कम है, और fourth volume lower than fourth third volume, तो फोर्थ वाली आपके थर्ड से कम हो गई। इसके बाद में कलर मैटर नहीं करेगा इसके अंदर, और जो भी प्राइस बनेगा यहाँ पर, अभी हम आपको दिखाएंगे चल के प्राइस की मार्किंग किस तरह से की जाएगी, बस इसको ध्यान रखना। ये भी वीएसए का ही एक फॉर्म होता है। वॉल्यूम एंड प्राइस के एनालिसिस के थ्रू हम ये पता लगाने की कोशिश करते हैं कि क्या प्राइस का जो मूवमेंट है वो नॉर्मल मूवमेंट हो रहा है या प्राइस के जो मूवमेंट हो रहे हैं उसमें स्मार्ट मनी हमें ट्रैप करने की कोशिश कर रहा है। क्या ये मूवमेंट अनयूजुअल तो नहीं है, दिख कुछ रहा है और हो कुछ रहा है। एवरेज वॉल्यूम से ज्यादा की वॉल्यूम आ रही है बट प्राइस का मूवमेंट कम है। एवरेज वॉल्यूम से कम वॉल्यूम आ रही है बट प्राइस का मूवमेंट हाई है। कम वॉल्यूम में बड़ा मूवमेंट हो ही नहीं सकता, अगर हो रहा है तो मतलब गड़बड़ है। बड़े वॉल्यूम में छोटा मूव नहीं हो सकता, मार्केट है, होता है, अगर हो रहा है तो मतलब कुछ ना कुछ गड़बड़ है, देखना पड़ेगा, थोड़ा सा अवेयर हो जाना होगा। सिंपल भाषा में, मतलब चार लाइन में हमने आपको वीएसए बताया। इसकी फॉर्म्स काफी सारी अलग अलग होती है, तीन कैंडल्स की भी होती है, चार कैंडल्स की भी होती है, पांच कैंडल्स की भी होती है, दो कैंडल्स की भी होती है, एक कैंडल्स की भी होती है। और इसके भी आगे चलते चले जाएंगे हम लोग तो काफी सारे एक बड़ा ग्रुप बन जाता है कैंडल्स का। वो सारी चीजें धीरे धीरे करके आपको समझ में आएंगी। थ्री कैंडल्स वाली फॉर्मेशन अभी तक हमने आपको नहीं बताई, थ्री कैंडल्स समझ में आएंगे। कुछ वीडियोस जो हमने दिए ना उसमें देखिए आपके पास एक फॉर्मेशन होगी वीएसए के नाम से, चैप्टर ही है पूरा वीएसए के नाम से, उसको देखना, काफी सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। एक नॉर्मल जो होता है ना कि एक आ, आ, क्या बोल सकते हैं इंट्रोडक्शन, वो ये है। उसके साथ साथ ये फॉर्मेशन जो कि हम चाहते हैं कि आपकी पूरे वीक, आप पूरे वीक इस फॉर्मेशन की प्रैक्टिस करो। First volume normal, second first से ज्यादा, थर्ड फोर्थ फाइव, जैसा हमने यहाँ पर लिखा हुआ है ना। अब चुपचाप चार्ट के ऊपर चलते एक दो एग्जांपल लेंगे, इसके बाद में सीधे हम आपसे क्वेश्चन आंसर करेंगे। कुछ अगर डाउट होता है तो फिर उसको क्लियर करते हैं। प्राइस को देखने की जरूरत नहीं, कोशिश करिएगा डे टाइम फ्रेम पर ही देखिएगा। ये सही है लेकिन यहाँ पर बन नहीं रहा है कुछ। ये कितना है 230, ये 308। First normal, second, third, fourth, ये बन गया हमारा ग्रुप। अब देखना यहाँ पर मार्केट रिवर्स कैसे होती है। करना क्या है, जो भी हाईएस्ट हाई होगा और जो भी लोएस्ट लो होगा, इन चारों कैंडल्स के थ्रू आप मार्क कर लोगे। फॉर्मेशन समझ में आ रही है ना, ये वाली फॉर्मेशन कैसी है, इस तरह की, ये फॉर्मेशन उसके ऊपर और इसके बाद में ऐसे ऐसे। अब प्राइस में जो भी होगा आप highest high and lowest low mark करोगे, ट्रेड एग्जीक्यूट करने की जगह होगी ये वाली, और कुछ नहीं करना, सिंपल। अभी हमने प्राइस देखा नहीं क्या हुआ है, लेकिन आप देख लो सब कुछ हम डिलीट कर दे रहे हैं, सब कुछ हमने क्या किया, जस्ट हम हाई मार्क कर लेंगे इसका, थोड़ा सा बफर ले लीजिएगा एक दो पैसे का, और लोवेस्ट लो कोई भी कैंडल होगी, एक दो तीन चार, चार कैंडल्स में से लोवेस्ट लो मार्क कर लो, लो एक ही कैंडल का हाई एंड लो आ गया, करो ट्रेड मारो। कितने ट्रेड एग्जीक्यूट करने सारे इस लाइन से ही करना बस, जितने भी ट्रेड एग्जीक्यूट करने ना। ये फॉर्मेशन हमारे पास कब भाई, कब बन करके आई थी, यहाँ पर कंप्लीट हो गई ना, दो जून को कंप्लीट हो गई। अब हमें नहीं मालूम है दो जून को क्या होना है क्या नहीं होना। हम थर्ड जून से इसके पीछे पड़ गए बस, कि थर्ड जून को हमें मालूम है कि यहाँ से बस हमें फॉर्मेशन को देखना, ट्रेड एग्जीक्यूट करना है। प्राइस जब जब हमारे लेवल पर आएगा हम तब तब ट्रेड मारेंगे। प्राइस देखिए उसके अगले दिन ऊपर गया ही नहीं, वो वहीं से गिरेगा। मारो आप ट्रेड दस पंद्रह बीस पैसे के लिए, फिर आप नहीं रुकोगे यहाँ पर। इतना कॉन्फिडेंस आ जाएगा ना, पूरे पूरे दिन हो सकता है वेट कर डालो, बैंक निफ्टी में पूरे दिन वेट कर डालो, स्टॉक को तो बात ही छोड़ दो आप। अगर हम ये चाहते हैं कि आगे की तरफ हम चलकर ट्रेड करें तो इसका एक मतलब ये भी होता है कि अगर तिरालीस हजार चार सौ सत्तर, तिरालीस हजार चार सौ अट्ठानवे के पास हमें आगे की तरफ ट्रेड एग्जीक्यूट करना, मतलब पीछे प्राइस कितना ट्रेड हुआ इस लेवल से, समझ पा रहे हैं ना।
हम कोई भी अगर लेवल ड्रॉ करते हैं उसके पीछे का सेंस क्या होता है, रीजन क्या होता है कि ये हमारा एक एरिया है अड़तीस, या फिर ये लीजिए अड़तीस हजार के ऊपर का हमारा एक एरिया है, हमें यहाँ से ट्रेड मारना है क्योंकि लेवल हमने ड्रॉ कर लिया है। कल ट्रेड मारना है, कल हमें इस वाले लेवल से ट्रेड मारना है, तो हम वेट कर रहे हैं कि प्राइस कल हमारा इस लेवल से कहीं ना कहीं या तो रिजेक्ट हो जाएगा या तो फिर रेजिस्टेंस को ब्रेक कर देगा इस वाले लेवल से। क्यों, इसको भी तो देखना होगा ना। अगर हम जिस लेवल से ट्रेड मारना चाह रहे हैं पास्ट में इस लाइन से कितने ट्रेड मारे गए हैं, इस लाइन से कितने ट्रेड किए गए हैं पास्ट में। अब आप देख लो, अगर हमने यहाँ से, अम, टू लो और two high, two high two low से हमने ये वाला एरिया मार्क कर लिया अपना इस कैंडल का हाई। अब देखो प्रीवियस में भी तो प्राइस वहीं से रिजेक्ट हुआ है ना, मतलब कि लेवल कहीं ना कहीं तो इंपॉर्टेंट है। देख रहे हैं हमने क्या किया था, हमने तो प्राइस को देखा तक नहीं, फिर से हम देख ले रहे हैं यहाँ बना है, कर लो, सॉरी ये वाला एरिया है। अब यहाँ पर कहाँ बन गया, यहाँ पर भी तो है, एक दो, एक दो तीन लो, नहीं यहाँ पर ज़्यादा है, इस जगह पर ज़्यादा है, है ना, इनको सबको छोड़ देना, चार पांच लगातार बनती चली जा रही है। टू हाई टू लो को लीजिएगा, जैसे ये आइडियल है, ये आइडियल है, बस यही लेना, तीन ही होनी चाहिए गिरती हुई, two low two high two low, बस खत्म। इस तरह से मार्क करना। नेक्स्ट वीक इस तरह से मार्किंग कर करके आप हम लोग हमें कम से कम आप आ, कोशिश करो पंद्रह से बीस चार्ट शेयर करो नेक्स्ट वीक, सब लोग, सभी लोग। वही मेरा व्हाट्सएप नंबर है और टेलीग्राम नंबर, चाहो तो टेलीग्राम पर शेयर करो, चाहो तो व्हाट्सएप पर। कोई भी डाउट हो, जो भी चीज़ अभी तक हमने बताई है, राकेश जी माइक अनम्यूट कीजिए अपना, सब लोग अपने माइक अनम्यूट कर सकते हो, मतलब हैंड राइज कर लीजिए, हम माइक अनम्यूट कर देंगे आपका।
हेलो।
जी राकेश जी बोलिए,
नमस्ते सर। मैं बोला था सर कि ये मदर कैंडल क्या होता है?
बता देंगे आपको। अभी जो चीज़ बताई वो समझ में आई?
हाँ, एक ये नहीं समझ आया कि ये जो सिक्सटीन वाला था उसको आपने क्यों बोला कि इग्नोर करने के लिए?
वहां पर तीन से ज्यादा ना, वहां पर चार कैंडल्स।
चार क्यों? मतलब सिक्सटीन से जस्ट पहले वाला छोटा है, उसका सिक्सटीन बड़ा है, फिर उससे छोटा, उससे छोटा।
हम्म, यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, हमें सिर्फ टू हाई टू लो चाहिए, बट यहाँ पर क्या हो रहा है, एक दो तीन चार, है ना, ये स्विंग नहीं बन रहा है।
हाँ। नहीं नहीं, सिक्सटीन से पहले वाला एक पकड़ूंगा ना मैं। सिक्सटीन से जस्ट पहले वाला कैंडल। हाँ।
हम्म
हाँ, उसका दूसरे ऊपर हुआ, फिर उससे कम, उससे कम।
ठीक है, एक दो यहाँ खत्म हो जानी चाहिए। ये उन्नीस में भी वॉल्यूम कम नहीं है, मतलब उन्नीस में वॉल्यूम कम नहीं होनी चाहिए, उन्नीस में ज्यादा होनी चाहिए, तब ये फॉर्मेशन कंप्लीट हो जाए।
नहीं, उन्नीस को तो सर, उन्नीस तो जब आएगा तब मतलब देखेंगे ना, यदि सपोज करो एटीन, एटीन तक ही है, आज एटीन ही है।
हाँ तो मार्क कर लो आप।
तो
नहीं आ, ये बिल्कुल आ, बात सही है आपकी। उन्नीस जब बन जाएगी तब हमें पता चलेगा ना कि ये वाली फॉर्मेशन गलत है। अगर उन्नीस से पहले आप ट्रेड मारो तो फिर आप इसको मार्क कर लो, बट जब उन्नीस को ये कैंडल बन जाएगी तब आपको लगेगा कि नहीं ये गलत फॉर्मेशन नहीं है, ये सही नहीं है, तो आप उसको डिलीट मार दोगे।
अच्छा।
अब जैसे यही है, दो हाई बन गई, एक दो लो है, बन गई ना फॉर्मेशन, ये मार्क कर सकते हैं ना हम लोग।
हम्म। हम्म। हाँ हाँ।
आप एक काम करो ना, जो लोवेस्ट लो पॉइंट है आपका और जो हाईएस्ट हाई मार्क कर लो। नेक्स्ट डे देख लेंगे हम, फोर्थ कैंडल भी अगर हमारी लो बन गई छोड़ दो उसको। ये जहां ये
अच्छा, तो जो जो पांचवी जो कल बननी चाहिए कैंडल, मतलब जो अभी तीन के बाद जो कैंडल बननी चाहिए उस कैंडल का वॉल्यूम कितना होना चाहिए, ज्यादा होना चाहिए कम होना चाहिए?
ज़्यादा।
अच्छा, तीन से ज्यादा होना चाहिए।
हाँ, तीन से ज़्यादा नहीं, लास्ट वाली से ज़्यादा।
हम्म।
तीन से, हाँ मतलब हाँ वही तीन, थर्ड फरवरी से ज़्यादा होनी चाहिए, ठीक है ना।
हम्म हम्म, ठीक।
ये लेवल निकल आया, मार दो आप ट्रेड। उनतालीस पाँच उनतालीस है ना, उनतालीस हज़ार पाँच सौ उनतालीस, इसके नीचे प्राइस निकला तो निकल जाएगा, ऊपर गया तो चौदह हज़ार बयालीस हज़ार पंद्रह के ऊपर, वो तो बयालीस हज़ार राउंड नंबर ही है। ये देख रहे हैं आप, आप खुद देखो ना ये कितने स्ट्रॉन्ग लेवल है। प्राइस ऊपर तो ऊपर, नीचे तो नीचे। सिंगल साइड मूव कल देख लीजिएगा मार्केट के अंदर या मंडे को, अगर यहाँ तक आया प्राइस तो, क्योंकि लेवल यही है। मंडे की मार्केट अक्सर आपको साइड ही दिखेगी, जो हमारा जितना एक्सपीरियंस रहता है।
जी।
चलिए
और सर वो वीडियो भी।
video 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 Rakesh mic unmute कीजिए वापस।
हाँ मतलब अभी जो आपने बोला ना कि कुछ वीडियो शायद आपने शेयर किया था, मतलब मेरा तो फर्स्ट ही क्लास है तो मुझे मतलब नहीं।
हम्म, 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 आपसे, आपसे नहीं, आपसे नहीं बोला मैं, अभी कोई वीडियो नहीं आपको।
अच्छा ओके ओके। ठीक है।
हम्म, रोहित माइक अनम्यूट कीजिए अपना।
या हेलो सर।
जी रोहित साहब बोलिए।
हाँ सर मेरा आज फर्स्ट क्लास है और मुझे समझ में तो आया है सर, बट प्रॉब्लम है सर मैं राइट डाउन राइट डाउन भी किया मैंने।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो आपने जैसे जो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं वो कुछ मिलेगा सर प्रैक्टिस के लिए, मतलब इसको अगेन फिर से देख सके वीडियो को?
मे भी हम इसको तो कल शायद पब्लिश ही करेंगे।
अच्छा सर यूट्यूब पर पब्लिश करेंगे आप क्या?
हाँ इसको शायद हम पब्लिश, शायद, और अगर पब्लिश नहीं करेंगे तो भी प्राइवेट वीडियोस में डाल करके हम आपको लिंक शेयर कर देंगे।
ओके सर, ओके सर। और सर इसका मेरा क्वेश्चन ये है कि जैसे अभी एक क्वेश्चन पूछा गया ना कि जैसे अभी यहाँ पर अ, कौन सा है तीस फेब थर्ट थर्टी, ये जो तीस है,
हम्म, हम्म।
हाँ ये वाला थर्टी मतलब फेब फेब से पहले थर्टी, ओके।
हम्म।
अगर सर अपन यहाँ पर ये मार्क कर रहे हैं आपके according two up two down, okay, इसके अकॉर्डिंग, तो इसके अकॉर्डिंग मार्क करने से पहले अपन पहले उसको देख लेंगे ना सर कि पहले इसने पीबीएस में इसने क्या सपोर्ट लिया है या रेजिस्टेंस वहां से।
हम्म। हाँ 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 हाँ, ये देखना जरूरी है।
तो सर इस तो सर मेरे हिसाब से जो उसके बाद का जो बनेगा, जो अपन मतलब जैसे अगर सेकंड तक हो गया तो थर्ड को अपन है ना, अभी ये थर्ड वाला तो अभी बना नहीं है कैंडल, अपन ने तो मार्क करके रख लिया है।
हाँ। हम्म, हम्म।
तो प्रीवियस को अपन देख कर ये अज्यूम कर सकते हैं सर कि हाँ ये अपन ने सही मार्किंग की है या नहीं।
हाँ, प्रीवियस जो हमने मार्क किया वो हमारा बना रहेगा, वो कंटिन्यू रहेगा।
या okay sir, okay sir.
लेटेस्ट हमारा जो बन रहा है वो मंडे को पता चल जाएगा।
या okay sir, thank you sir.
हम्म। Anil साहब माइक म्यूट कीजिए अपना। अभी है, अभी बीएसए को लेकर के काफ़ी सारी चीज़ें हम बताएंगे, हम धीरे धीरे करके बताएंगे ना, ये एक तरह का इंट्रोडक्शन ही है आपका। अनिल साहब बोलिए।
सर मेरे को पूछना था इसकी रिकॉर्डिंग मिलेगी क्या मेरे को? अभी थोड़ा थोड़ा इसमें अ, समझ में नहीं आ रहा था।
ओके, नहीं अनिल साहब अभी आपका, अभी हमने बोला ना, मे भी हो सकता है कि कल हम या तो उसको पब्लिश करेंगे, और अगर बाई चांस हम पब्लिश नहीं करते हैं तो प्राइवेट वीडियो की प्लेलिस्ट में डाल के वो लिंक हम आपको शेयर कर देंगे।
तो जी।
हाँ
तो सर एक मैंने और पूछना था, जो चैप्टर वन मैंने अ, देखा दो दिन से वही चैप्टर वन ही देख रहा हूँ मैं, और उसमें मेरा कुछ डाउट था, वो अभी क्लियर होगा या बाद में क्लियर करेंगे उसको?
हम्म। नहीं अभी अभी नहीं अभी नहीं, ये अपनी ओपन क्लासेस इसमें क्लियर नहीं
ठीक है जी।
है ना। व्हाट्सएप पर यहाँ में आप स्क्रीनशॉट भेज दीजिएगा और जो भी आपको क्वेश्चन वो लिख दीजिएगा, नहीं तो कॉल कर लीजिएगा, सीधे कॉल पर डिस्कस कर लेंगे।
वो सर मैंने आपको कल भेजा था व्हाट्सएप, अभी भी उसका रिप्लाई आया नहीं था, इसलिए मैंने पूछा था।
ओके, कल अगर आपने अभी एक मिनट रुकिए, हम तुरंत देखते हैं ऐसा क्यों हुआ। अनिल जी, अच्छा, कहाँ से क्या देखो वो कौन से फॉर्मेशन देखो कि मेरे को पता चले भाई होगा साइडवेज होगा या फिर शॉर्ट होगा। कॉल कॉल कल आफ्टरनून कॉल कीजिए अनिल जी।
जी।
फोर्थ कैंडल सेकंड कैंडल के हाई को ब्रेक करके सेम कल कॉल कीजिए अनिल साहब, आफ्टरनून कॉल कीजिए।
जी sir,
Okay
thank you sir.
okay welcome. Akshay ji mic unmute कीजिए अपना।
हाँ नमस्ते सर।
नमस्कार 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 अक्षय, बोलिए।
हाँ सर, अभी ये तो हो गया अपना अपने मार्केट के लिए, क्रिप्टो के लिए या फिर फॉरेक्स के लिए फोर आवर पे मार्क कर सकते सर सेम पैटर्न?
हम्म। हाँ, फोर आवर फिफ्टीन मिनट।
ठीक है सर। और एक चीज सर, ये सिलेबस शेयर किया है क्या सर कहीं?
हम्म। सिलेबस आपकी आज कौन सी क्लास है?
फर्स्ट क्लास है, मतलब नया ज्वाइन हूँ।
नहीं, अभी अभी आपको कोई सिलेबस नहीं है, आपके ग्रुप में भी इन्फॉर्म कर देंगे।
ठीक। जी सर, शुक्रिया सर, बस इतना ही पूछना था।
Okay welcome. Amit, Amit ji mic unmute कीजिए। खानरा साहब माइक म्यूट कीजिए अपना।
हाँ क्या सर, सुनाई दे रहा?
जी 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 हाँ, क्लियर है।
सर आपने जैसा किया था ना, जो वॉल्यूम थोड़ा डिक्रीज हो तो दूसरा दिन वो उसका ऑपोजिट बनता है।
हाँ हाँ।
तो आप आपने जो अभी ये मार्किंग किया है ना, तो अगले दिन मतलब मोस्ट प्रोबेबिलिटी जो गिरने की चांसेस हो, तो ध्यान नीचे की तरह रखना है कि उसको कंबाइन कर सकते हैं हम?
हम्म। सेल। तो ये गलत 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 एज्यूम कर ले गए आप। अगले दिन मार्केट नीचे गिरेगी नहीं,
हम्म। हम्म।
अगले दिन मार्केट नीचे गिर सकती है, और अगर नीचे गिरेगी तो हमें जो व्यू रखना है वो सेल का रखना है।
हाँ, हाँ।
वो जा ऊपर भी सकती है, लेकिन अगर ऊपर जाती है तो हमारे किसी काम का नहीं।
हाँ, हाँ। हाँ। हाँ, हाँ, मैं वही कंबाइन कर सकता हूँ ना?
हाँ हाँ बिल्कुल।
हाँ, मेरे को वही पूछना था क्योंकि अगले दिन जाएगा उसका तो किसी को पता नहीं है।
हाँ हाँ हाँ। लेकिन आज हम हम्म, बोलिए बोलिए।
मतलब वहां से रिजेक्शन दे तो हम्म, हाँ सर, अगर वहां से रिजेक्शन दे तो देख सकते हैं,
हाँ बिल्कुल।
क्योंकि वो हमारे पास एक एज होंगे, क्योंकि दो दिन के बाद मोस्ट प्रोबेबिलिटी दूसरा कैंडल बनता है।
हाँ, दूसरे कलर का कैंडल बनेगा।
हाँ, मतलब वो एक एज लेके चल सकते हैं।
हाँ।
खाली यही पूछना था सर, जो कर सकते हैं या नहीं।
हाँ सही है, परफेक्ट है, बिल्कुल सही है।
अभी तो और कुछ नहीं है, अभी फिर चार्ट देखेंगे फिर कुछ पता चलेगा, भेजेंगे।
हम्म, चार्ट देखिए, बढ़िया से प्रैक्टिस कीजिए, जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन।
हाँ, हाँ, हाँ। हाँ ठीक।
अनिल अनिल जी माइक अनम्यूट कीजिए।
सर यही इसी चार्ट में जो इंफॉर्मेशन पच्चीस सत्ताईस और तीस तारीख को बन रही है, ये भी तो वैलिड बन रही है, तो इसका high low
पच्चीस one two three four, ये वाली कैंडल
जी।
two up two down. Rules क्या लिखे हैं हमने? फर्स्ट नॉर्मल रहेगी, second volume greater than first volume और third volume lower than second volume, fourth volume lower than third. तो जो आप बता रहे हो उसमें थर्ड वॉल्यूम या second second volume greater than, हाँ third volume lower than second volume नहीं है। अगर हम इसको मान के चलें तो फर्स्ट से ज्यादा तो सेकंड है, बट थर्ड सेकंड से ज्यादा है, जबकि थर्ड को सेकंड से कम होना चाहिए।
जी। जी सर।
तो इसलिए
सर बाय चांस अगर ये यही पोजीशन जो है अगर कम होती तो इसकी मार्किंग फर्स्ट कैंडल से लेके चलते और थर्ड कैंडल तक ले,
हम्म lowest lowest low highest high,
चारों कैंडल का।
हाँ चारों कैंडल। तो अभी किसी तरह के क्वेश्चंस और डाउट्स नहीं है, ठीक है। तो हम ये मान करके चल रहे हैं कि जो भी चीज़ अभी हमने पढ़ाई है वो पूरी तरह से आप लोगों को क्लियर है और इसके ऊपर आप लोग प्रैक्टिस करके हमें चार्ट्स के स्क्रीनशॉट शेयर करोगे। कल की क्लास का टाइम लिंक आपको ग्रुप में मिल जाएगा। कल वापस हम लोग सेम टाइम पर फिर से मिलेंगे, है ना। और जो भी चीज़ हमने आपको अभी तक बताई है उसको अच्छे से प्रैक्टिस करिएगा। कल हम लोग सिंपली एक काम करेंगे कि आज हमने जो चीज़ बताई इसके प्रैक्टिस करने के बाद में आज के कॉन्सेप्ट के ऊपर कल जो डाउट होंगे वो क्लियर करेंगे। अभी इसे हम बता दें, आज जो चीज़ हमने बताई है इसको आप रात भर कल दिन भर प्रैक्टिस करना। बैक टेस्ट, बैक टेस्ट के लिए हम नहीं बोल रहे, बस एक, एक प्रयास करना है कि जो फॉर्मेशन है वो फॉर्मेशन क्या आपको दिख रही है, अगर दिखी है तो मार्किंग करने में कुछ इशू तो नहीं आ रहा है, क्योंकि प्रैक्टिस हम आपसे लाइव मार्केट में ही करवाएंगे, बैक टेस्ट नहीं करवाएंगे। क्योंकि कल संडे और आज की पूरी रात का टाइम, कल पूरा दिन आपके पास है, तो उसको थोड़ा सा यूज करो, यूटिलाइज करो और जितना हो सके चार्ट्स के ऊपर मार्किंग करो। कोई भी डाउट होता है ना तो कल की क्लास में वापस आओ, एक एक डाउट क्लियर करो और मंडे से प्रैक्टिस स्टार्ट करो, ठीक है। चलिए राकेश, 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 राकेश जी माइक अनम्यूट कीजिए।
हाँ सर, एक और डाउट था सर कि ये, ये जो मतलब एरिया हम लोग मार्क करेंगे तो ये सपोर्ट और रेसिस्टेंस की तरह काम करेगा।
हम्म हम्म
मतलब अभी हम लोग ये नहीं देखेंगे, जो प्रैक्टिस करेंगे उसमें ये नहीं देखेंगे कि प्राइस इससे ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा, ऐसा कोई प्रिडिक्शन नहीं करेंगे हम लोग, सिर्फ अभी मार्क करना है बस।
हम्म हम्म
और, और टाइम फ्रेम सर कितना रहेगा, मतलब मतलब ऐसे वैलिड कितने टाइम फ्रेम पे रहेगा ये,
हम्म
कितने टाइम फ्रेम पे रहेगा वैलिड?
डे टाइम फ्रेम पर।
अच्छा अन, अ- अच्छा डे। और अभी फिफ्टीन मिनट पे आप बता रहे थे सर, तो मतलब फिफ्टीन फाइव मिनट ऐसा भी रख सकते हैं क्या?
वो क्रिप्टो के लिए, क्रिप्टो के लिए।
अच्छा क्रिप्टो के लिए ओके ओके सर ठीक है ठीक है सर thanks sir thanks.
हम्म। Okay Zaki साहब माइक म्यूट कीजिए।
Good evening sir.
Good evening good evening बोलिए ज़की साहब।
सर अ, कल मुझे एक फंक्शन अटेंड करना है तो सर कल तो मैं शायद क्लास अटेंड नहीं कर पाऊंगा तो अगर कुछ इम्पोर्टेंट होगा तो उसका वीडियो मिल जाए।
दे देंगे। कल डाउट क्लियरेंस ही होगा। अगर आपको कुछ ऐसा डाउट रहता है तो हमें व्हाट्सएप कर दीजिएगा, आप हमको क्लियर कर देंगे। जो पढ़ाना था आज के सेशन में हमने पढ़ा दिया, वो क्लास आपने अटेंड ही कर लिया।
ठीक ठीक। जी जी जी।
कल डाउट क्लियरेंस होगा सर।
ठीक है सर, बाकी वीडियोस का देख लीजिएगा सर मंडे।
हाँ, वीडियो हम आपका प्ले करवाएंगे, है ना? उसकी Tension नहीं, वीडियो प्ले हो जाएंगे सभी के हो गए, हमें ल...
हाँ thank you sir.
वो हो जाना चाहिए था। चलिए कोई बात नहीं, हम करवा देंगे,
क्या बस वो कल की थोड़ी सी दिक्कत थी, एक फंक्शन अटेंड करना था तो उसके बिना शायद अ, नहीं कर पाऊंगा मैं।
कोई बात नहीं।
तो अगर इम्पोर्टेंट नहीं है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, बस यही था।
ओके ओके सर, ओके। तो गुड नाइट सभी लोगों को। आराम से जितनी चीज़ें बताई सबको रिकॉल करिए, एक नोट बना लीजिएगा, नोटबुक है ना, उसमें सारी चीज़ें लिखते रहिएगा, जो जो चीज़ें हम बता रहे हैं, वरना होगा कि क्लास खत्म हो जाने के बाद में आपको यही नहीं समझ में आएगा कि क्या पढ़े, क्या याद करने वाला था, क्या इंपॉर्टेंट है, मतलब भूल जाओगे आप। तो नोटबुक पास में रखा करो, कुछ भी लगे कि ये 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 शायद हम भूल जाएंगे, उसको नोट कर लिया करो, है ना। और क्लास में अगर कुछ समझ में ना आए तो एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच बार, दस बार, बीस बार, पंद्रह बार पूछो, है ना। चुप मत बैठे रहो, क्योंकि बहुत से लोगों की क्लास ग्रुप में जब क्लासेस होती हैं तो एक कॉमन साइकोलॉजी जो होती है ना स्टूडेंट्स की, वो ये कि हमारा सवाल वो पूछ लेगा तो हो सकता है क्लियर हो जाए। और जब डिस्कशन होता है तो वो जो सवाल आपके मन में था एक्चुअली वो सवाल आप भूल जाते हो थोड़ी देर में, और आपका पॉइंट फिक्स हो जाता है दूसरे पर, क्योंकि डिस्कशन जो चल रहा होता है आप सुनते वो हो अनकॉन्शियसली, आप सुने कि वही जो डिस्कशन चल रहा है, और फिर जो चीज जिसके ऊपर डिस्कशन चल रहा होता, चल रहा होता है आपके क्वेश्चन फिर उसके ऊपर आते हो, पुराना क्वेश्चन आप भूल जाते हो। पुराना क्वेश्चन भूलना कुछ बुरी बात नहीं, लेकिन पुराने क्वेश्चन के साथ में एक्चुअली आपको प्रॉब्लम भी भूल गए जो प्रॉब्लम उस कॉन्सेप्ट को लेकर के आपको हो रही थी। तो ये नुकसान होता है। ये बहुत पहले से सारी चीजें, एक बार हम शायद बुक पढ़ रहे थे कोई, हमें नाम क्या था उसका, अच्छी बुक थी, तो उसमें बताया गया है ग्रुप की जो क्लासेस होती है ना, ये बहुत पुराने टाइम में हम लोगों के यहाँ से बहुत बचपन से गुरुकुल वगैरह से चलती हैं, बहुत पुराने टाइम में ही चल रही हैं, है ना। तो उसमें कुछ नियम हुआ करते थे कि कुछ भी अगर क्वेश्चन रहता है, कोई डाउट हो तो लोग पूछते हैं, लेकिन आजकल के उसमें इतना सब कुछ नहीं ध्यान दिया जाता है, इतना सब कॉमर्शियलाइज हो चुका है कि आपके डाउट से मतलब ही नहीं है टीचर को। ज़्यादातर टीचर आपको ऐसे मिलेंगे, आपके डाउट से उनको उनको एक पैसे का लेना देना नहीं है।
लेकिन हम यही कोशिश करें कि अगर आपके मन में डाउट है ना तो उसको जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा पूछ लो, वरना नुकसान आपका है, मेरा कोई नुकसान नहीं। हमारा बस इतना काम है, अगर हमारे ग्रुप में किसी का भी हैंड राइज है तो उसका हैंड डाउन किए बगैर क्लास खत्म नहीं होगी। क्लास चाहे तीन घंटे चले चाहे चार घंटे चले। ओके गोविंद जी, गोविंद जी माइक म्यूट कीजिए अपना।
सर ये पूछ रहे थे कि फोर्थ कैंडल के बाद का कैंडल फोर्थ से ग्रेटर होना चाहिए, ऐसा ही बोले है ना?
हम्म फोर्थ, हाँ फोर्थ के बाद की, फोर्थ से ग्रेटर हो गया, सही है। हाँ
तो जो फर्स्ट कैंडल बना है उससे पहले में भी कुछ उसमें टर्म्स है क्या?
हम्म
जो फर्स्ट कैंडल नॉर्मल बनेगा उससे पहले का कैंडल क्या बनना चाहिए?
वो कम रहेगी ज़्यादा रहेगी तो चलेगा, लास्ट वाली बस ज़्यादा होगी, जो फिफ्थ कैंडल है ना वो फोर्थ से ज़्यादा रहेगी।
और लास्ट और फिफ्थ में ही कंडीशन है। ठीक है, thank you sir.
हाँ फिफ्थ में। हाँ Akshay mic mute कीजिए।
हाँ, नमस्ते सर।
नमस्कार अक्षय जी।
हाँ सर, टेलीग्राम पे जो ग्रुप बने हैं उसमें शायद आपने दो बुक डाले हैं पीडीएफ।
हाँ हाँ हाँ
हाँ सर, तो क्या है मतलब उस पे पूरा फोकस करना है, पढ़ना है वो या फिर कुछ?
पढ़िए, कोशिश करिए रोज दो दो तीन तीन चार चार पेजेस रोज पढ़िए।
जी सर, ठीक है सर, बस इतना ही पूछना था।
वो कुछ वो, वो बुक देने के पीछे का बस पर्पस ये है कि थोड़ी बहुत बुक पढ़ने की भी आदत पड़े।
ओके ओके सर, नहीं मतलब आपका सिखाने का तरीका और वो बुक में जो सिखा रहे हैं, वो मतलब दो अलग चीजें हैं, इसलिए मैंने पूछा सर।
वो पढ़िए, बुक पढ़िए ना, बुक जितना हो सके अपनी फील्ड में, जिस भी फील्ड में हो ना, ज़रूरी नहीं trading में, आप जिस भी फील्ड में काम करो ना, उस फील्ड के अपने कुछ ऐसे लोग होते हैं जो कि आपसे शायद बीस या पच्चीस साल या तीस साल पहले से उस फील्ड में काम कर रहे हैं। ऐसा होता है ना, आप किसी भी फील्ड में काम करो
सही है।
तो वो जो लोग होते हैं ना, कोशिश करते हैं उसमें से सौ लोग अगर काम करें तो एक दो लोग ऐसे होते हैं जो बुक लिख के चले जाते हैं। तो एक्चुअली जब हम वो बुक पढ़ रहे होते हैं तो उन लोगों का एक्सपीरियंस भी साथ में उनको मिल रहा होता है।
ठीक।
कम कुछ नहीं, प्रैक्टिकल नहीं तो कम से कम बुक्स में तो मिल ही रहा होता है पढ़ने में, तो उसका बेनिफिट होता है, कभी नुकसान नहीं पहुंचाएगी वो बुक आपको।
ओके। और ये <clears throat> forex और क्रिप्टो के लिए फोर आवर और फिफ्टीन मिनट टाइम पर।
फोर टू फिफ्टीन, हाँ।
ठीक है सर, शुक्रिया sir, good night.
Rohit ji mic unmute कीजिए।
या हेलो सर।
जी रोहित साहब बोलिए।
सर आपने जो कॉन्सेप्ट बताया टू वॉल्यूम का सेम और उसके नेक्स्ट दिन है ना उसके अपोजिट कलर का बनेगा।
हम्म हम्म
सर ये स्टॉक पे भी वैलिड है क्या सर?
हम्म हम्म हम्म। हाँ कोई स्टॉक, कोई स्टॉक बोलिए।
मीन्स स्टॉक टीसीएस सर.
देख रहे हैं,
या राइट सर, राइट सर.
देख रहे हैं, देख रहे हैं।
Yes sir.
हो सकता है अगर यहाँ पर आपको सेल मिले तो एसएल चले जाए, अदरवाइज प्राइस अगर नीचे नहीं गिरा तो भी ट्रेड नहीं करना है, और बाई तो करेंगे ही नहीं,
Right right sir, right.
बस इतना करना।
Okay sir, thank you sir.
Rohit, Rohit हो गया। गोरख, गोरख जी बोलिए। गोरख साहब माइक अनम्यूट कर लीजिए। गोरख जी माइक अनम्यूट कर लीजिए। गोरख साहब का माइक अनम्यूट नहीं हो रहा है। नरेंद्र जी आप माइक अनम्यूट कीजिए।
फिर म्यूट हो गया, अभी कीजिए, अभी कीजिए।
यस सर तो सर हाँ सर ये जो फॉर्मेशन है तो उसको तो रिसेंट वाला इसको देखने का कि ये अगर वन मंथ पहले भी अगर है तो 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 वो भी देख सकते हैं।
जी नहीं साहब। हम्म, वन मंथ पहले जाने की ज़रूरत ही नहीं, वन मंथ पहले नहीं जाना।
Okay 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 sir.
हम्म। ज़्यादा पुरानी फॉर्मेशन लेके क्या करेंगे, वो लेटेस्ट में मिल जाएगी आपको। कभी भी ऐसी कॉम्प्लिकेट सिचुएशन है, सिचुएशन दस कॉम्प्लिकेट चार्ट को अगर पड़े तो शेयर कर देना हमको, देख लेंगे उसको क्या है। गणेश लोहार सर, गणेश माइक अनम्यूट कीजिए।
हेलो।
जी गणेश साहब बोलिए।
अ, सर जुबिलेंट फूड में नौ जनवरी में एक फॉर्मेशन हुआ है जुबिलेंट फूड।
कहाँ पर?
नौ जनवरी से तेरह जनवरी तक अभी लेटेस्ट।
अभी कोई टेक्निकल इसके ऊपर फॉलो मत कीजिए, अभी ये गिर ही रहा है।
ओके। खाली वो फॉर्मेशन को करेक्ट है कि देखना था।
अच्छा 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 अच्छा, नौ से तेरह जनवरी।
हाँ नौ से तेरह है।
हाँ ये सही है, नौ से तेरह, हाँ सही, परफेक्ट है।
सर प- पांचवी जो कैंडल कैंडल बनी है वो फोर्थ से भी ज़्यादा बड़ी है और थर्ड से भी ज़्यादा बड़ी है, वो वैलिडेशन है क्या?
हाँ सही है, वैलिड है, वैलिड है,
Okay thank you sir.
बिल्कुल परफेक्ट है।
सर हमारा हेलो।
जी हाँ जी हाँ बोलिए।
अ, हमारा चार कैंडल का जो फॉर्मेशन है वो वैलिडेशन हमारे पांचवें दिन में ही कम समझ में आएगा ना वो वैलिड है कि नहीं।
हम्म। हाँ पाँचवें दिन में ही समझ में आता है, जैसे अभी बैंक निफ्टी में हो रहा है। बैंक निफ्टी का एग्जांपल याद है?
अब यहाँ हमें मंडे को ही पता चलेगा ये वैलिड है कि नहीं।
हाँ हाँ, मंडे से पहले हमारे लिए लेवल है। तो इसमें
नहीं कैंडल पूरे होने के बाद ही हमें पता चलेगा ना ये ये वैलिड वैलिड है कि नहीं।
हाँ हाँ, और शाम के टाइम में पता चलता है।
ओके okay thank you sir.
बाकी ये दोनों कैंडल्स हम देख रहे हैं कि नीचे की तरफ गिर रहे हैं, तो हो सकता है आपकी जो सिक्स फरवरी की मार्केट रहे उसमें मार्केट क्लोज होते होते वो एक रेड कैंडल फॉर्म, पॉसिबिलिटीज हैं,
हम्म।
है ना, वो रेड कैंडल बन जाए।
ओके ठीक है, thank you sir.
गोरख साहब आपका शायद माइक अनम्यूट हो नहीं रहा है।
सर
जी बोलिए।
सर अभी कुछ देर पहले का मेरे में वीडियो ही नहीं चला है। ये सभी जब बता रहे हैं वो मैं समझ नहीं पा रहा हूँ।
हम्म। मतलब?
अभी आधे घंटे सर मेरा चल नहीं रहा था।
अच्छा,
हाँ सर, तो अभी कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, तो चार कैंडल का बता रहे हैं।
अभी हम लोग सिर्फ अभी हम लोग क्वेश्चन आंसर कर रहे हैं, और अभी जो चार कैंडल की फॉर्मेशन बताई थी वो आपको समझ में आई?
नहीं सर, नहीं समझ में।
नहीं समझ में आई? कल का वेट कर लीजिए, वीडियो हम अपलोड कर देंगे, उसको देखिएगा।
नहीं सर। रिकॉर्डेड मिल जाएगा सर?
हाँ रिकॉर्डिंग।
ठीक है सर।
चलिए गणेश साहब का तो ठीक है, गणेश साहब हो गया, ठीक है। फिर हैंड हैंड रेज नहीं है किसी के? चलिए okay, thank you, thank you सभी लोगों को, गुड नाइट। और कल का कैसा क्या रहेगा वो हम ग्रुप में आपको इन्फॉर्म करते हैं।